अमरिता सिंग और सैफ अली खान की बिटिया सारा अली खान के सितारे इंदुनों बुलंद हैं डेब्यू फिल्म के दारनाथ की रिलीज से पहले ही उन्हें फिल्म सिम्हा, बेताब 2 और बुलबुल जैसे बड़े प्रोजेक्ट्स के ओफर मिल रहे हैं पहली दो फिल्मों को लेकर फिल्हाल जहां बातचीच चल रही है वही फिल्म बुलबुल का ओफर उन्हें ना चाते हुए भी रिजेक्ट करना पड़ा खबर आई थी कि सारा अली खान ने अपनी डेब्यू फिल्म की एदारनात के डिरेक्टर अभिशेक कपूर के कहने पर ऐसा किया था बताया गया कि अभिशेक कपूर चाहते थे कि सारा अली खान का पूरा फोकस अपनी डेब्यू फिल्म पर हो और उसकी रिलीस के बाद ही वो कोई और फिल्म साइन करें इस वज़े से सारा अली खान को एक्ट्रेस और प्रोड्यूसर अनुषका शर्मा का ओफर ठुकराना पड़ा हाला कि अब इस मामले में नया खुलासा हुआ है हिंदी सिनेमा गलियारे में चर्चा है कि प्रेरणा अरोडा से अपने प्रोफेशनल डिफ्रेंसिस की वज़ाए से अभिशेक का पूर सारा ली खान को नो अबजेक्शन सर्टिफिकेट जारी नहीं कर पा रहे है जब तक सारा को N.O.C. नहीं मिल जाती वो कोई भी फिल्म साइन नहीं कर सकती ऐसे में ना चाहते हुए भी उन्हें फिल्म बुलबुल का ओफर ठुकराना पड़ा देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सबस्क्राइब करना ना भूले